नमस्कार, मैं रविना, MNS News Lime में आप सभी दश्वों का स्वागत करती हूँ खबरों की वर बढ़ने से पेले एक नजर आज की हेडलाइन पर हाथ में गंगाजर लेकर बोले कॉंग्रेस नेता सरकार बनी तो दस दिन में होंगा किसान का कर्ज मार ट्रेन से कटकर दो मादा बाग बच्चों की हुई मौत चंद्रपूर में हुई बादा युनिवर्सिटी को छुट्टियों के चलते आगे बढ़ानी पड़ी परिक्षव की तिथी अब खबरे विसार से राइपूर किसानों के कर्ज माफी के वादे का कॉंग्रेस ने एक बार फिर दो राया है कॉंग्रेस नेताओं ने हाथ में गंगाजर लेकर कहा कि यदि हमारी सरकार बनी है तो दस दिन के भीतर किसानों का कर्ज माफ कर देंगे पूर्व केंद्रिय मंत्री आर पी एन सीहा ने कहा कि हम ना घोष्णा पत्र दे रहे हैं ना ही जुम्ला दे रहे ये वादा उन्होंने किया है ट्रेन से कटकर दो माधा बच्चों की हुई मोज चंद्रपूर के जुनोना जंगल की घटना दर्शाई जाती है यह माधा गुर्वार सुबं बाग के दो बच्चों को मृत पाया गया 6-7 मैने के बच्चे है जो जंगल में विचरन करते हुए रेलवे लाइन के बीच आकर पट्री से गुजरते वक दोनों की कटकर मृत्यों हो गई नागपूर यूनिवर्सिटि ने इद ये मिला नभी की सरकारी छुट्टी के दिन 21 नमबर को विबीद विश्यों की परिशा रखी थी लेकिन छात्र संगटनों के विरोध के बाद यूनिवर्सिटि ने इस दिन की परिशाओं को सगित कर स्थिति में बदलाव किया है खबरों में आज के लिए इतना ही MNS News Live देखने के लिए MNS Hindi आप डाउनलोड करे और हमारी चानल को सब्सक्राइब करे तब तक के लिए धन्यवाल